अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back. Power BI की इस ट्रेनिंग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। अब हम क्या करने वाले हैं, हम Pie Chart हमने बनाया Power BI के अंदर और हमने मैप भी बनाया। What if we can combine these two plots, यानी कि Pie Chart को मैप के अंदर घुसा के हम उसे देख सकें। और मैप जो है वो जियो मैप कोई भी हो सकता है जिसमें लोकेशन है, पिन कोड है, पोस्टल कोड है, whatever you have according to the city name, latitude, longitude, उसके बेस पे आप मैप बना सकते हैं। अब ये मैप और Pie Chart कैसे बनता है आइए देखते हैं। पूरे के पूरे कोर्स का लिंक एंड डेटा का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, you can view from there. Screen आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे आप देखें तो ये मैप हमने बनाया था, जियो मैप, जिसके अंदर हमने डिफरेंट किस्म की इस तरीके से कैटेगरीज वगैरह शो करवाई थी। And now we are going to actually do कि हम एक मैप बनाएं और मैप के अंदर हम Pie Chart बनाएं। सो मैं इसको 18 नाम देता हूं, Pie Chart एंड maps. अच्छा जी, इसके अंदर हमने करना क्या, हमने सिंपल मैप को यहाँ पे लेके आना है जो हमने first lecture of geo maps के अंदर देखा था। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास सिंपल मैप इस तरीके से आ चुका है। जैसे मेरे पास ये मैप आया है, what I can do now is मैं यहाँ पे कोई भी चीज़ जो है वो उसको पेस्ट कर सकता हूँ। कोई भी उसमें पॉइंट हो सकता है कि हम इसमें स्टेट को लेके आना चाहते हैं, हम इसमें, अम, कोई भी और रीजन लेके आना चाहते हैं, वी कैन डू दैट, और उसकी बेस पे हम कोई भी इसमें काम कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये होगी कि हमें कोई ऐसी लोकेशन चूज करनी है which shows different kind of subcategories inside. Say for example, मैं यहाँ पे स्टेट को ले आता हूँ, स्टेट को ला के मैं लोकेशन में पेस्ट करता हूँ। Now you can see कि आपके पास पॉइंट्स, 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 पॉइंट्स हर जगह पे आ गए। What we can do is कि हम यहाँ पे कोई भी एक, एक चीज़ यहाँ पे पेस्ट करते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं लीजेंड के अंदर ये पेस्ट करता हूँ। Now you can see what, मैं इसको जैसे जूम इन करता हूँ यू विल सी कि आपके पास हर स्टेट के अंदर ये एक छोटा सा प्लॉट बना हुआ है विच शोज यू समथिंग, लेकिन ये इतना कोई बहुत, अ, पॉइंट ही नहीं है and we can not see it very clearly. तो हमें क्या करना है, इसका साइज इंक्रीज करना है। What we can do is हम इसी एक, अ, जगह पे फॉर्मेट पे क्लिक करते हैं, मोर ऑप्शंस पे जाते हैं और यहाँ पे साइज एंड स्टाइल पे जाते हैं एंड होपफुली यहाँ पे हमें बबल्स आ जाएंगे और बबल्स के अंदर हम इसका साइज इंक्रीज कर सकते हैं। लेट्स सी, तो ये हमारे पास साइज आ गया जी बबल्स का। नाउ यू कैन सी कि हमारे पास बबल का साइज जैसे इंक्रीज किया है, वी कैन ऑल्सो सी कि हमारे पास यहाँ पे एक Pie Chart बन के भी आ गया विच शोज अस सेल। ऑब्वियसली क्योंकि ये न्यूमेरिक डेटा है तो हमारे पास सेल्स जो है ये बेसिकली एक डिफरेंट वे में नजर आ रही है क्योंकि ये न्यूमेरिक डेटा और इसके कितनी ज्यादा कैटेगरीज बन जाती हैं। मैं सेल्स को यहाँ से क्रॉस करता हूँ और यहाँ पे मैं कैटेगरीज उठा के ले आता हूँ लीजेंड के अंदर। What is happening here now कि हर एक स्टेट के अंदर जितनी भी कैटेगरी कोई सेल हो रही है which is furniture, office supply या टेक्नोलॉजी, इन तीनों में से वो वहां पे हाईलाइट हो गई है। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे तीन कैटेगरीज हैं because the three, these three things are being sold from Utah state, और यहाँ पे हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक कैटेगरी है। What if I want to show something related to Pie chart based on quantity. तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो बबल का साइज आ रहा है ना, इसके अंदर कोई एक मैं क्वांटिटी डाल देता हूँ। क्वांटिटी से मुराद मैं सेल्स या प्रॉफिट डाल देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे बबल साइज के अंदर सेल्स डालता हूँ, नाउ यू कैन सी कि जिस एरिया की सेल्स ज्यादा हैं वो एरिया आपके पास डिफरेंट तरीके से आ रहा है और जिसकी सेल्स कम है वो डिफरेंट तरीके से आ रहा है। On the other side category wise भी आपके पूरे एक Pie Chart जो होता है वो 100% शो करवा रहा होता है और हर एक चीज की इसके अंदर आप पूरी सेल की क्वांटिटी देख सकते हैं। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप गौर करें इन तीनों कैटेगरीज का जो साइज है वो डिफरेंट है एक Pie Chart के अंदर, और अगर आप गौर करें यहाँ पे भी डिफरेंट है, यहाँ पे भी डिफरेंट है एंड यहाँ पे भी डिफरेंट है। यहाँ पे यानी कि टेक्नोलॉजी की सेल्स ज़्यादा है, फिर आपके पास फर्नीचर और फिर इसके बाद ऑफिस सप्लाईज की है। So this is how you can create a pie chart inside the chart. और अगर आप चाहते हैं कि टूल टिप के अंदर आपके पास यहाँ पे प्रॉफिट भी आए, you can actually do this like, like this. आप इसके अंदर sum of sales and profit दोनों देख सकते हैं, ठीक है। तो हर कैटेगरी आपके सामने इस तरीके से आ जाएगी। आप इसका साइज भी चेंज कर सकते हैं, कैटेगरी के लेबल्स जो हैं वो भी आप डाल सकते हैं, but it will be really messy, तो मैं कैटेगरी के लेबल्स नहीं डालता। But what I can do is bubble size का यहाँ से मैं इसका रेंज जो है वो चेंज कर दूँ, या इसको मैं डेटा की रेंज में भी दे सकता हूँ कि डेटा रेंज जितनी भी है उसकी बेस पे आई, या मैग्नीट्यूड की बेस पे भी कर सकते हैं, but I would say to keep it auto. तो हमारे पास जितना भी हम साइज को बढ़ाएंगे उतना आ जाएगा। कलर चेंज करना है, you can also change the colours of pie chart, जो हमने blue, dark blue, light blue और ऑरेंज किए हुए हैं, and you can also turn off that category labels या इसे टर्न ऑन भी कर सकते हैं। अदर देन दैट आप यहाँ पे लीजेंड्स को ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं, जो यहाँ पे टॉप पे आ रहे हैं। इवन दो आपको अगर legend top left, uh, top left पे नहीं चाहिए, you can what, what you can do it's like centre right, which would show like this, ठीक है। तो आप, uh, लीजेंड को इस तरीके से भी रख सकते हैं, and then you can also do some kind of other things. Map setting में जाके रोड की बजाय मैं इसको एरियल कर दूंगा, then it will show something like this. Obviously पीछे लाइट कम है तो we need to be very careful about that. Dark करूंगा तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा, लाइट करूंगा then it will show something like this, grey scale में something like this. So it's up to you आप किस तरीके से इसको शो करवाना चाहते हैं। तो यूजुअली ये रोड की तरह यहाँ पे शो हो रहा होता है। अदर देन दैट आप जूम बटन भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर, और आप लासो बटन भी ऐड कर सकते हैं, विच विल टेल यू कि यहाँ पे क्लिक करना है तो जूम है, और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप कोई भी चीज़ यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मुझे ये एरिया सेलेक्ट करना है, then I can also do that. और यहाँ से मैं स्क्रॉल अप और स्क्रॉल डाउन करके भी ये बटन्स को ऐड कर सकता हूँ, और हमारे जितने भी यूजर्स हैं they can use this as it is, क्योंकि ये मैप की ऑप्शन है तो we can do that. Visual border अगर आपको चाहिए तो आप बॉर्डर भी लगा सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। और आप देखें कि नीचे आपका रेफरेंस भी आ रहा है, अगर आप गौर करें यहाँ पे कि ये किसने चार्ट बनाया है एंड, uh, किसने ये टेक्निक जो है वो डिवाइस की थी, तो वो आपके सामने आ गया। और इसके अलावा भी बहुत काम आप कर सकते हैं, पैडिंग कर सकते हैं, साइज एंड पोजीशन को हैंडल कर सकते हैं, एंड देन बैकग्राउंड को हैंडल कर सकते हैं। If you want to have a colour like this तो आपका बैकग्राउंड इस तरीके से हो जाएगा, but you, uh, shouldn't do that. And then visual border आप, आपने जो ऑन किए हैं उसकी जो पैडिंग है वो भी आप चेंज कर सकते हैं, something like this, so it will get like this.
और आप शेडोज को ऑन कर सकते हैं which will show a shadow like this. So ये आपके पास एक मैप बन गया with pie chart which you can actually show your bosses या business intelligence solutions को कि किस एरिया में कितनी सेल हो रही है, और आप प्रेजेंटेशन के दौरान इस किस्म के डैशबोर्ड को वहाँ पे शो करवा सकते हैं। तो होपफुली आपको Pie Chart और मैप इन दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो please follow, like, share and subscribe, और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप किस डेटा के ऊपर मैप बनाने वाले हैं। See you in the next one, और हम मैप को और भी डिटेल में देखने वाले हैं। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।